हेलो एब्रीवान कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube चैनल All About Life में इस वीडियो में हम कंपेरिजन करने वाले हैं वैसलीन इंटेंसिव केर डीप रीस्टोर बाडी लोसन को पॉंट्स ट्रिपल वाइटिमीन मोस्चराइजिंग लोसन के साथ सबसे पहले हम इनके कलेम्स को कंपेर कर लेते हैं वेसलीन पर लिखा है clinically proven to restore dry skin, पॉंट्स पर लिखा है soft and smooth skin, जो पॉंट्स है वो वेसलीन से महंगा है, पॉंट्स का self life है 2 years, वेसलीन का self life है 3 years, अब हम इनके ingredients को compare कर लेते हैं, वेसलीन में है petrolatum, glycerine, mineral oil, oat, straw extract, methylparabin, propylparabin, perfume, BHD, पॉंट्स में है mineral oil, glycerine, niacinamide, perfume, methylparabin, propylparabin, linalol, इन दोनों में ही काफी chemical add किया गया है, दोनों में ही mineral oil, perfume and paraben है, इन दोनों का packaging बहुत secure है, इन में से leakage नहीं होता, travel friendly packaging है, अब इन दोनों का texture, मैं अपने हाथ पर निकाल कर आपको दिखा रही हूँ, वेसलीन पॉंट्स से ज़्यादा थिक है, पॉंट्स ज़्यादा जल्दी absorb हो जाता है skin में, absorb होने के बाद ये दोनों हलका सा sign देते हैं skin पर, दोनों ही skin को अच्छे से hydrate करते हैं, non sticky formula है, इसको dry to extremely dry skin वाले इस्तमाल कर सकते हैं, पॉंट्स को winter में all skin types वाले इस्तमाल कर सकते हैं, summer में पॉंट्स को dry skin वाले इस्तमाल कर सकते हैं, extremely oily skin के लिए ये दोनों ही body lotion नहीं हैं, इन दोनों का personalized link आपको मिल जाएगा description box में जहां से आप इन्हें पर क्योंकि वो ज्यादा टाइम तक रिटेन करता है इसकिन पर लॉंग लास्टिंग है पॉइंट्स के कमपारिजन में इन दोनों में आपका फेवरेट कौन है मुझे कॉमेंट के जरीए जरूर बताईएगा प्लीज सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को टेक केर बी हैल्दी बी स बाइब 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 बाइब